ये एक Medical Journal की रिपोर्ट है Medical Journal पंजाब के एक Medical Journal है Current Medical Journal, North Zone August 2003 ये इन डॉक्टर्स के एक Research Report है Softdrinks से देखा गया है कि Softdrinks इनसान के शरीर को एक तरीके से नहीं कई तरीकों से हानी पचाते हैं हमारे शरीर में एक लेवल होता है pH लेवल Normal होता है साथ साथ pH पे हमारा बाड़ी ठीक से काम करता है जब साथ से कम होता है तो Acidic होता है, तेजाबी बन जाता है और साथ से ज्यादा होता है तो Alkaline हो जाता है क्षारी है Average pH जो Softdrinks की है वो 3.4 है 3.4 ये इतनी स्टॉंग Acidity है कि से हडियां और दान इसमें गुल जाते है वो स्टॉंग Acidity इतनी स्टॉंग है Softdrinks में कोई nutritional value नहीं होती कोई vitamin नहीं होते कोई minerals नहीं होते और फिर उसमें जो हम लोग पीते हैं Softdrinks को शेल्फ से उठाके तो पीते हैं नहीं सबसे ठंडा जब बजार से खीर दे भी जाते हैं जो फ्रीजर में सबसे ठंडा पड़ा है वो देना ठंडा मतलो कोई का कोला वो देना है और इतने कम टापमान पे तेमपरचर सम्थिंग लाइक जिरो Zero degree Celsius के करीब जब हम Softdrinks पीते हैं तो उससे हमारे पेट के अंडर जो एंजाइम है वो काम करना छोड़ जाते है digestive enzymes काम करना छोड़ जाते है खाना हजब नहीं होता खाना सडने लगता है, fermentation होने लगती है जब fermentation होने लगती है तो उससे कई बद्बूदार gases बनती है और किए तना के टॉक्सिन बनते है विशाले बदार्थ और वो टॉक्सिन हमारे अंतरियों में अब्दॉर्ब हो जाते हैं खून के रस्ते पूरे श्रीर में दौरा करते हैं और अलग-अलग अंगों में जाके डिपॉजिट हो जाते हैं और उससे अलग-अलग अंगों की बिमारियां होती है तो यह रिपोर्ट गहती है कि जिस्ट इमेजन एक बच्चे की सॉफ्ट इंटरस्टाइन के ओपर यह कितना नुक्सान पर चाते होंगे जो इसमें इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड पाएगे डी-डी-टी, लिंडेन, क्लोरोपारिफोस, मेलिथियोन वो क्या नुक्सान पर चाते हैं डी-डी-टी and its metabolites नर्वस सिस्टों को खराब करता है नाडियों को खराब करता है और प्रॉबेबली शायद कैंसर पैदा करता है प्रॉबेबली करसिनोजन लिंडेन, ये एक नाडियों को पॉज़न है लिंडेन और बच्चे पैदा करने की ताकत को खराब करता है और ये आज कुछ वर्ल्ड की रिपोर्ट्स है कि आज दुनिया भर में इनफर्टिल्टिली बढ़ रही है शायद ये भी कारेनास का सॉप डिंक्स और लिंडेन से कैंसर होता है इट इस इनोन कारसिनोजन ये कैंसर पैदा करता है कलोरो पारिफॉस इट कॉज़स निमोनिया और अगर मसल पैरलिसिस मास पैशियों का लखवा और अगर सास की मसल मास पैशियों का लखवाँ होजए तो डेथ भी हो सकती है respiratory failure myelothion ये nervous system को खराب करता है और इसकी high exposure से respiratory paralysis और डेथ हो सकती है Aust 만약 के डॉक्टर है dr. Ross Walker एक cardiologist है heart specialist है उन्नोंने लगबख 12 साल soft drinks के उपर research की कि उसका हमारे sheet की cells के उपर क्या असर हो रहा है और उनकी 12 साल की research की report थी कि एक problem होती है मेमारी होती है जिसको बोलते है osteoporosis हड़ियां खोगली हो जाती है हड़ियों में से calcium निकल जाता है हड़ियां खोगली हो जाती है तो उनकी report के मताबिक यह जो osteoporosis है normally यह औरतों में होती है 50-50 साल की उमर के बाद जब उनमें hormonal changes आते हैं बर डॉक्टर रॉस वाकर की report के मताबिक आज यह osteoporosis 20-25-30 साल की औरतों को यह नहीं आदमियों को भी हो रहा है और उनकी report एक और चीज़ कहती है कि जो बचे regular तोर पे softdrinks पीते हैं उनका हडियां तूटने का rate साथ गुना ज़्यादा बढ़ जाता है उन बच्चों से जो नहीं पीते हैं और last में यह doctor की report क्या कहती है उसके बावजुद आज कल softdrinks तो चल रहे है क्यों चल रहे है क्योंकि टीवी के उपर यह प्यास है बड़ी यह दिल मांगे मोर और last में यह doctor's की report कहती है you should drink kolas only if your दिल मांगे मोर pesticides यह doctor's की report है एक medical journal की report झाल